हेलो फ्रेंड्स, ये है part 7 Sexual Reproduction in flowering plants का। तो इससे पहले वाले वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि जो पॉलिनेशन होता है वो कितनी टाइप का होता है और क्या होता है। तो इसमें हम देखने वाले हैं कि जो पॉलिनेशन होता है यानी कि पॉलिन का जो ट्रांसफ़र होता है स्टिग्मा तक, वो कौन करते हैं। तो उन, उनको हम देखने वाले हैं, यानी कि एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन, यानी कि जो भी, अ, लोग इस पॉलिनेशन को करवाते हैं, हेल्प करते हैं इसको कराने में, तो उनको हम बोलते हैं एजेंट्स। तो अब इसमें हम देखने वाले हैं कि ये कौन लोग हैं जो ये हेल्प करते हैं। Plants use to use two abiotic, wind and water, and one biotic animals agents to achieve pollination. तो जो प्लांट्स होता है वो दो टाइप के एजेंट यूज़ करता है पॉलिनेशन के लिए। तो पहला है एबायोटिक, यानी कि नॉन लिविंग। तो नॉन लिविंग में कौन कौन से एजेंट्स आते हैं? विंड और वाटर। और दूसरा टाइप है पॉलिनेशन एजेंट्स का, वो है बायोटिक एजेंट्स। तो इसमें लिविंग एजेंट्स आते हैं जैसे कि एनिमल्स वगैरह। तो इस तरीके से दो टाइप के एजेंट्स होते हैं, एबायोटिक और बायोटिक। एबायोटिक में विंड और वाटर आती है और बायोटिक में एनिमल्स आते हैं। Majority of plants use biotic agents to achieve pollination. Only a small proportion of plants use a biotic agents. तो जो ज़्यादातर प्लांट्स होती हैं वो बायोटिक एजेंट का ही यूज़ करते हैं पॉलिनेशन के लिए, और बहुत ही कम मात्रा में ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि एबायोटिक का यूज़ करते हों, एबायोटिक एजेंट्स का यूज़ कर, यूज़ करते हों। तो ज़्यादातर प्लांट्स जो होते हैं वो एनिमल्स का यूज़ करते हैं और बहुत ही कम प्लांट्स होते हैं जो कि विंड और वाटर का यूज़ करते हों। Pollen grains coming in contact with the stigma is a chance factor in both wind and water pollination. तो विंड और वाटर पॉलिनेशन में, यानी कि एबायोटिक एजेंट जो होती हैं विंड और वाटर पॉलिनेशन में जो ट्रांसफ़र होता है पॉलन ग्रेन का स्टिग्मा तक, वो उसके आने के जो आने का जो वो होता है, चा-, मतलब एक फैक्टर होता है, वो चांस है, मतलब चांस फैक्टर होता है, मतलब वो आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता। तो उसमें कुछ पता नहीं रहता, उसमें कोई श्योरिटी नहीं होती है कि पॉलन ग्रेन जो है स्टिग्मा तक पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा। तो, अ, क्या होता है, to compensate for this uncertainty and associated loss of pollen grains, the flowers produce enormous amount of pollen when compared to the number of ovules available for pollination. तो इसी अनसर्टेनिटी को दूर करने के लिए, यानी कि उसमें पता नहीं रहता है विंड और एयर पॉलिनेशन, विंड और वाटर पॉलिनेशन में कि पॉलन ग्रेन जो पहुंचेगा भी या नहीं पहुंचेगा, तो इसी अनसर्टेनिटी को दूर करने के लिए और जो पॉलन ग्रेन जो होती हैं जो कि, अ, इधर से उधर भटक जाती हैं और कहीं कहाँ कहीं के कहीं पहुँच जाती हैं। तो उसको उसकी उसकी नुकसान की भरपाई के लिए क्या करती हैं प्लांट कि पॉलन ग्रेन को जो है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में, बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस करते हैं। किस चीज़ के कंपैरिजन में? ओव्यूल्स के कंपैरिजन में, यानी कि ओव्यूल्स की मात्रा बहुत कम होती है और पॉलन ग्रेन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। जैसा कि ह्यूमंस के अंदर होता है कि एग तो सिर्फ एक होता है लेकिन स्पर्म जो होते हैं वो लाखों में होते हैं। तो ऐसा ही जो है प्लांट्स के अंदर भी होता है।
अब चार बजे ले आन बीबी है का भी।
Pollination by wind is more common amongst the abiotic pollination. तो जो हमारे एबायोटिक पॉलिनेशन होते हैं, एबायोटिक एजेंट्स होते हैं विंड और वाटर, उसमें से सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है पॉलिनेटिंग एजेंट वो है विंड, यानी कि विंड सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है as compare to water. Wind pollination also required the pollen grain that are light and non sticky so that they can be transported in wind currents. तो जो विंड पॉलिनेशन होता है उसमें जो मतलब कि जितने भी प्लांट्स विंड के द्वारा पॉलिनेट करते हैं, हवा के द्वारा पॉलिनेट करते हैं, उनके जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो बहुत ही लाइट होती हैं, बहुत ही हल्के होते हैं। तो हल्की इसलिए होती हैं क्योंकि वो बड़ी आसानी से जो है हवा में उड़ जाएँ, और नॉन स्टिकी इसलिए होती हैं, नॉन स्टिकी होती हैं क्योंकि वो जो है अगर बाई चांस मतलब कि हवा में जा रहे हैं उड़ते हुए और बीच रास्ते में से कोई भैंस या गाय आ गई बीच में, अगर वो चिपचिपे नहीं होंगे, मतलब कि वो नॉन स्टिकी नहीं होंगे, तो वो क्या होंगे कि उसी भैंस पे चिपक जाएँगे और स्टिग्मा मतलब कहीं पहुँचने की जगह कहीं और उस भैंस के पास पहुँच जाएँगे। तो इसलिए क्या है, ये दो चीज़ें विंड पॉलिनेशन में जो पॉलन ग्रेन होता है उसके लिए बहुत ज़रूरी है। पहला तो वो बहुत हल्का होना चाहिए, दूसरा वो नॉन स्टिकी होना चाहिए। They often possesses well exposed stamens so that the pollens are easily dispersed into wind currents and large often feathery stigma to easily trap airborne pollen grains. तो जो प्लांट्स विंड पॉलिने विंड के द्वारा पॉलिनेट करती हैं, उनका जो एंथर होता है वो बिल्कुल इस एंथर जो होता है वो बिल्कुल खुला हुआ होता है, एक्सपोज्ड होता है, ताकि वो बड़ी आसानी से जो है पॉलन ग्रेन्स को, जो स्टेमेन होता है एंथर का, वो बड़ी आसानी से जो है पॉलन ग्रेन को हवा में उसको उड़ा सके। नहीं अगर वो एंथर या स्टेमेन जो है वो पॉलन प्लांट्स के बिल्कुल पास ही होगा, उसके अंदर ही होगा, तो वो जो पॉलन ग्रेन उसमें से निकलेगा वो उसी प्लांट्स पे ही रह जाएगा, वो दूसरे प्लांट पे नहीं पहुँच पाएगा। तो इसलिए क्या है कि जो स्टेमेन होता है उसका विंड पॉलिनेटिंग प्लांट्स का, वो एक्सपोज होता है, बहुत अच्छी तरीके से खुला हुआ होता है।
और जो स्टिग्मा होता है वो फेदरी होता है, यानी कि पंख की तरह उसमें रेशे रेशे से होती हैं। तो रेशे रेशे से इसलिए होती हैं ताकि वो जो है जो भी पॉलन ग्रेन आ रहा है कहीं और से वो आसानी से इसमें फंस जाए फेदरी स्टिग्मा में। तो ये दो चीज़ें उस फ्लावर के लिए ज़रूरी है विंड पॉलिनेटिंग फ्लावर के लिए। पहला वेल एक्सपोज्ड एंथर और दूसरा फेदरी स्टिग्मा। अब हम पढ़ते हैं वाटर पॉलिनेशन के बारे में। Some examples of water pollinated plants are Vallisneria and Hydrilla which grow in fresh water. तो वाटर पॉलिन तो जो जितने भी प्लांट्स वाटर के द्वारा पॉलिनेट करती हैं उनमें से कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि वेलिसनेरिया और हाइड्रिला, जो कि फ्रेश वाटर में ग्रो करती हैं, यानी कि नदी, तालाब लगे लेक वगैरह में ग्रो करती हैं, ना कि समुद्र में। Not all aquatic plants use water for pollination. In water lily, the flowers emerge as above the level of water and are pollinated by insects or wind as in most of the land plants. तो ऐसा नहीं है कि जितने भी एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, जितने भी प्लांट्स पानी के अंदर उगती हैं तालाब वगैरह में, वो सभी वाटर के द्वारा ही पॉलिनेट करती हों, ऐसा ज़रूरी नहीं है। क्योंकि अगर हम वाटर लिली को ले लें तो उसका जो फ्लावर्स होता है वो पानी के ऊपर जो है उसकी सतह पर, पानी की सतह पर इमर्ज रहता है, उस पर जो है बाहर उभरा हुआ रहता है। तो क्या होता है जब वो फ्लावर्स बाहर ही पानी की सतह पर ही होता है तो वो जो है इंसेक्ट के द्वारा पॉलिनेट करता है अपने आप को, मतलब कि इंसेक्ट आएगा, पॉलन ग्रेन ले जाएगा और स्टिग्मा पे छोड़ देगा। In Vallisneria the female flower reach the surface of water by the long stalk in the male flowers for pollen grains are released onto the land plants. तो जो हमारा वेलिसनेरिया होता है जो कि वाटर के द्वारा पॉलिनेट करता है, उसका जो फ्लावर्स होता है वो पानी की सतह पर क्या होता है, इमर्ज, मतलब उसकी सतह पर ही रहता है एक लंबी सी स्टॉक के द्वारा, एक लंबी सी टहनी के द्वारा। तो वेलिसनेरिया में जो है फ्लावर तो ऊपर सतह पर रहता है लेकिन वो जुड़ा हुआ होता है, उसकी जड़ जो होती है उस प्लांट की वो ज़मीन में होती है, मतलब पानी के अंदर ही होती है। तो इसमें जो पॉलन ग्रेन होता है मेल फ्लावर से जो पॉलन ग्रेन होता है वो रिलीज़ कर दिया जाता है और वो जो है उसके ऊपर सतह पर मतलब पानी में तैर कर जो है चला जाता है विंड करंट के through. They are carried passively by water currents, some of them eventually reach the female flowers and the stigma. तो जो उसका जो पॉलन ग्रेन होता है वेलिसनेरिया में मेल फ्लावर का, वो पानी के बहाव के साथ जो है पैसिवली उसमें चला जाता है। पैसिवली मतलब कि बिना एनर्जी खर्च किए हुए तो वो चला जाता है उसमें और जो है पॉलिनेट कर देता है।
लेकिन इसमें चांस, ये चांस की बात होती है, चांस इसमें फैक्टर होता है, इसमें कुछ पता नहीं है हो जाए या ना हो जाए। In sea grasses female flowers remain submerged in water and the pollen grains are released inside the water. तो अगर हम सी ग्रासेस की बात करें, यानी कि जो घास समुद्र के अंदर उगती है, यानी कि समुद्र की गहराई में अंदर उगती है, तो उसमें जो फीमेल फ्लावर्स होता है वो पानी के अंदर ही डूबा हुआ रहता है, उसी में सबमर्ज होता है। And the pollen grains are release inside the water. तो पॉलन ग्रेन भी जो है पानी के अंदर ही क्या कर दिया जाता है, रिलीज़ कर दिया जाता है। तो इसमें जो है क्या होता है, इसमें सब कुछ पानी के अंदर ही अंदर होता हो रहा होता है सी ग्रासेस में। Pollen grain in many such species are long ribbon like and they are carried passively inside the water. Some of them reach the stigma and pollinate. तो इस तरीके के कुछ स्पीसीज में, जैसे कि हमने सी ग्रासेस में देखा, इनकी जो पॉलन ग्रेन्स होती हैं वो लंबे लंबे से होती हैं और रिबन रिबन शेप्ड के होती हैं, ताकि ये बड़ी आसानी से जो है पानी के बहाव से बह जाएं पानी के अंदर ही अंदर, और जो है स्टिग्मा तक पहुंच जाएं और पॉलिनेशन कर सकें। In most of the water pollinated species, pollen grains are protected from wetting by a mucilaginous covering. तो जैसे कि हमने देखा सी ग्रासेस में, तो इनका जो पॉलन ग्रेन्स होता है, इनको पानी, ये हर वक्त जो है पानी के अंदर ही रहती हैं, तो इनको जो है गीला होने से बचाने के लिए इनकी और पास, पॉलन ग्रेन के और पास जो एक कवरिंग होती है, जो होती है म्यूसेलिज म्यूसेलिजिनस की। तो ये इंपॉर्टेंट है, इस नाम को याद रख लीजिए। तो जितने भी प्लांट्स जो हैं वाटर के वाटर के द्वारा पॉलिनेट करती हैं, उनका जो पॉलन ग्रेन होता है वो म्यूसेलिजिनस कवरिंग के थ्रू कवर होता है। Both wind and water pollinated flowers are not very colorful and do not produce nectar. What would be the reason for this? तो अभी तक हमने देखा कि जो जितनी भी फ्लावर्स होती हैं जो कि विंड और वाटर के द्वारा पॉलिनेट करती हैं, उनके जो फ्ला, फ्लावर होते हैं वो ना तो कलरफुल होते हैं और ना ही जो है वो नेक्टर प्रोड्यूस करते हैं, मतलब कि ना तो वो रंग बिरंगे होते हैं और ना ही उनमें कोई पराग या रस वगैरह होता है। तो इसका रीज़न क्या होता है ये आप मुझे बताइए। तो मेरे हिसाब से तो इसका रीज़न यही होता होगा क्योंकि उनको पॉलिनेशन वो सिंपली पानी और हवा से करती हैं, तो इसलिए उनको रंग बिरंगा होने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि उनको अगर इंसेक्ट को अट्रैक्ट करना होता तो वो कलरफुल होता है, लेकिन यहाँ पर इंसेक्ट की कोई ज़रूरत नहीं है और इसी तरीके से नेक्टर की भी यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है। Majority of flowering plants use a range a range of animals as pollinating agents. तो बहुत सारे जो flowering plants होती हैं वो मतलब कि पॉलिनेटिंग एजेंट के तौर पे बहुत सारे एनिमल्स को यूज़ करते हैं, अलग अलग तरीके के एनिमल्स को यूज़ करते हैं, अलग अलग तरीके के इंसेक्ट को यूज़ करते हैं पॉलिनेटिंग एजेंट के तौर पे। और उनमें से कौन कौन सी हैं, जैसे कि बीज, बटरफ्लाइज, Flies, beetles, ants, birds, ये सब क्या है, ये सबसे ज़्यादा कॉमन पॉलिनेटिंग एजेंट्स हैं। और इनमें से सबसे ज़्यादा डोमिनेंट जो पॉलिनेटिंग एजेंट हैं इन एनिमल्स में से वो है बीज, यानी कि मधुमक्खी। तो मधुमक्खी के द्वारा जो है सबसे ज़्यादा जो है प्लांट जो है पॉलिनेशन करते हैं। Majority of the insect pollinating pollinated flowers are large, colourful, fragrant and rich in nectar. तो ये जितने भी फ्लावर्स, जितने भी प्लांट्स होते हैं जो कि वो एनिमल्स के द्वारा या इंसेक्ट के द्वारा पॉलिनेट करते हैं, उनके फ्लावर जो हैं बहुत बड़े बड़े होती हैं और बहुत रंग बिरंगे होती हैं और वो खुशबूदार होती हैं और उनके अंदर जो पराग और रस वगैरह होता है। तो वो ये सब जो इन्होंने इंतज़ाम किए हैं, ये सब जो हैं इन एजेंट को, इन इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए ही किए हैं। When the flowers are small, a number of flowers are clustered into an inflorescence to make them conspicuous. तो कुछ स्पीसीज़ में या कुछ प्लांट्स में ऐसा होता है कि उनके जो फ्लावर्स होते हैं बहुत ज़्यादा छोटे छोटे होते हैं, वो दिखते नहीं हैं नॉर्मली, इंसेक्ट को भी शायद ना दिखें। तो वो प्लांट्स क्या करते हैं कि जो छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं उनको ग्रुप में जो है ग्रो करते हैं, यानी कि एक ही जगह पर बहुत सारे छोटे छोटे प्लांट्स जो हैं उगाते हैं। तो इससे क्या होता है कि वो जो है दिखने लग जाता है, मतलब है तो वो छोटे छोटे प्लांट लेकिन ग्रुप में होने की वजह से, यानी इन्फ्लोरेसेंस की वजह से, इन्फ्लोरेसेंस का मतलब यही है ग्रुप ऑफ फ्लावर्स, तो इन्फ्लोरेसेंस में होने की वजह से जो है वो कॉन्स्पिशियस हो जाती हैं, यानी कि दिखने लग जाती हैं वो, उनको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। Animals are attracted to flowers by colour और फ्रेगनेंस। तो जो ये एनिमल्स होती हैं, जो इंसेक्ट होती हैं, वो फ्लावर्स की तरफ जो है उनके कलर से और उनकी खुशबू से अट्रैक्ट होते हैं। To sustain animal visits the flower have to provide rewards to the animals. तो इन एनिमल्स को बुलाने के लिए अपने पास, उनको, उनके बुलाने के लिए जो फ्लावर्स होते हैं इनको बदले में जो है गिफ्ट देते हैं, रिवार्ड देते हैं, कुछ इनाम देते हैं। Nectar and the pollen grains are the useful usual floral rewards. तो जो पराग होता है, जो रस होता है और जो पॉलन ग्रेन होता है, ये दो जो हैं एक इनाम है, फ्लोरल रिवार्ड्स हैं जो कि फ्लावर के थ्रू जो है उसके द्वारा जो है दिए जाते हैं एनिमल्स को, उन एजेंट्स को। The body of the animal gets a coating of pollen grains which are generally sticky in which are generally stuck in animal which are generally sticky in animal pollinated flowers. तो जो पॉलिन पॉलिन जो प्लांट्स एनिमल के थ्रू पॉलिनेट करती हैं, उनका जो पॉलिन ग्रेन होता है वो कैसा होता है, स्टिकी होता है नेचर में, यानी कि चिपचिपा होता है ना, वो किसी चीज़ से चिपक जाता है। तो इसलिए क्या होता है कि उनका जो पॉलिन ग्रेन होता है, जब कोई एजेंट, जब कोई एनिमल मधुमक्खी वगैरह जब उनके फ्लावर पे आती है तो वो पॉलिन ग्रेन जो है उस मधुमक्खी के वो बॉडी से चिपक जाती हैं। When the animals carrying pollen on its body comes in contact with the stigma, it brings about pollination. और जब यही मधुमक्खी हैं, जब यही एनिमल जो है पॉलिन ग्रेन को चिपकाए हुए जब दूसरे प्लांट के स्टिग्मा पे जाता है तो पॉलिनेशन वो करा देता है। In some species, floral rewards are providing safe places to lay eggs. An example is that of the tallest flower of Amorph Amorphophallus. The flower itself is about six feet in height. तो कुछ स्पीसीज में जो फ्लोरल रिवार्ड्स होता है, जो इनाम एजेंट को दिया जाता है, वो नेक्टर और पॉलन ग्रेन की बजाय ना होकर उनको जो है एक जगह दे दी जाती है उन फ्लावर में ही, ताकि जो एजेंट्स हैं, जो एनिमल्स हैं, वो वहाँ पे अपने अंडे दे सकें। तो इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है सबसे दुनिया का सबसे लंबा फ्लावर जो है कि जो कि है एमोर्फोफेलस, जो कि मतलब कि सिर्फ फ्लावर ही जो है वो छः फीट की लंबाई का होता है। तो समझ लो प्लांट कितनी लंबाई का होगा। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो है सिंपली जो फ्लावर होता है वो एजेंट को जो है अपने अंडे देने के लिए जगह दे देता है। A similar relationship exists between a species of moth and the plant yucca, where both species cannot complete their life cycle without each other. तो कुछ इसी तरीके की रिलेशनशिप, कुछ इसी तरीके का संबंध जो है मॉथ और एक प्लांट होता है यूका, इन दोनों के बीच में दिखाई देता है। तो ये दोनों जो है मॉथ और यूका जो है बिना एक साथ, मतलब कि बिना एक दूसरे के जो है अपनी ज़िंदगी जो है अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर ही नहीं सकती, एक दूसरे के बिना जी नहीं सकती। The moth deposits its egg in the locule of the ovary and the flower in turn gets pollinated by the moth. तो जो मॉथ होता है यानी कि जो एजेंट होता है वो अपने अंडे जो है ओवेरी के लोक्यूल में दे देता है, उसमें भेज देता है। तो लोक्यूल क्या होता है, ओवेरी का वो पार्ट मतलब खाली स्पेस होता है, कैविटी होती है उसको, जिसको हम लोक्यूल बोलते हैं। तो उस खाली जगह में जो है मॉथ जो है अपने अंडे दे देता है और इसके बदले जो है फ्लावर पॉलिनेट हो जाता है। The larva of the moth come out of the egg as the seed start developing. तो जैसे ही वो ओवेरी होती है, जैसे ही वो डेवलप पॉलिनेट हो गई, अब पॉलिनेशन के बाद जो ओवेरी होती है वो सीड में चेंज हो जाती है, और जब वो सीड में चेंज हो जाती है तो जो उसका जो अंडे होते हैं वो लार्वा में चेंज हो जाते हैं, यानी कि वो कुछ जिस तरीके से बटरफ्लाई का लार्वा बन जाता है उसी तरीके से इस मॉथ के भी लार्वा होते हैं, बच्चे समझ लीजिए, वो उस सीड में से बाहर निकल आते हैं। तो ये सब हमने पढ़ा इसमें कि किस तरीके से जो है कुछ एनिमल्स वगैरह एबायोटिक, बायोटिक, विंड, वाटर वगैरह जो है किस तरीके से पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं।
तो अगली वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि जो हमारे प्लांट्स होते हैं वो किस तरीके से जो है क्रॉस पॉलिनेशन करते हैं, यानी कि कुछ प्लांट्स जो होते हैं वो सेल्फ पॉलिनेशन करते करते जो है वो बोर हो जा बोर हो जाते हैं, वो डिप्रेशन में चले जाते हैं एक तरीके से। जिस तरीके से आप रसगुल्ले खा खा के बोर हो जाओगे रोज़ रोज़, तो उसी तरीके से प्लांट्स जो होती हैं वो सेल्फ पॉलिनेशन से बोर हो जाती हैं और वो क्रॉस पॉलिनेशन को करने की, करना चाहते हैं। तो उसके लिए वो अपनी अंदर अपनी अंदर क्या क्या चीज़ें जो हैं डेवलप करती हैं, क्या चेंज लाती हैं, वो सब हम पढ़ने वाले हैं अगली वीडियो में। And thank you for watching my video.